प्रेज लॉर्ड, जय मसीह की सबको। मैं श्रृंखला फिर से परमेश्वर के सामर्थ्य और मधुर वचन में आप सभी को जय मसीह की बोलती हूँ। मैं धन्यवाद देती हूँ उस परमेश्वर पिता का जिन्होंने आज का सुंदर दिन दिखाया, और मैं धन्यवाद देती हूँ कि आज की सुबह से लेकर शाम तक परमेश्वर ने हमें अपनी बाहों में संभाल के रखा है। तो आइए हम धन्यवाद की प्रार्थना से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि परमेश्वर ने जैसे कहा है कि जब हम मांगते हैं तो हमें क्या होता है, मिलता है। जैसे हम देखते हैं और हमने बाइबल में भी पढ़ा है, मांगो तो तुम्हें मिलेगा। तो आज की प्रार्थना की शुरुआत हम मांगने से परमेश्वर से करते हैं। तो आइए हम धन्यवाद का बलिदान चढ़ाएंगे। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद परमेश्वर पिता, आज के सुंदर समय के लिए आपको धन्यवाद देते हैं परमेश्वर। पूरे दिन आपने हमें संभाल के रखा, इसके लिए धन्यवाद देते हैं परमेश्वर। परमेश्वर प्रार्थना विनती निवेदन करते हैं परमेश्वर, आगे आने वाले समय को आपके हाथों में सौंपते हैं परमेश्वर। परमेश्वर मैं प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर, हर एक जन के लिए जो तरह तरह की बीमारियों से ग्रसित है परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर, जो भी मौसम की तमाम परेशानियां हैं, सर्दी है, जुकाम है, बुखार है परमेश्वर, आप उन सभी लोगों को परमेश्वर अपने लहू वाले हाथों से छुई और चंगाई दीजिए परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर उन बच्चों के लिए परमेश्वर जो अपने जॉब के लिए परेशान है परमेश्वर, उन्हें एक बेस्ट जॉब परमेश्वर मिलने वाली हो पाए परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर उन लोगों के लिए परमेश्वर जो तरह तरह के आत्मिक बंधनों में बंधे हैं परमेश्वर, उनके सारे बंधनों को आपके लहू से तोड़ती हूँ परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर हर एक व्यक्ति के लिए परमेश्वर, जिल दिल में जिनके भी जो भी दुआएं हैं परमेश्वर, आप उनकी हाँ और आमीन में आंसर दीजिए परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर, अगर कोई व्यक्ति उदास है परमेश्वर, उसकी ज़िंदगी में कुछ भी कार्य अच्छा नहीं हो रहा है परमेश्वर, आप उसके लिए एक नया रास्ता खोलिए परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ आज का जो भी वचन है परमेश्वर, वो हर एक की ज़िंदगी से बात करने वाला हो पाए परमेश्वर। बहुत सारी आत्माएं परमेश्वर आपके वचन के माध्यम से बचाई जाने वाली हो पाए परमेश्वर। आगे आने वाले समय को परमेश्वर आपके हाथों में सौंपते हैं, हमारी नहीं बल्कि आपकी इच्छा निरंतर हमारे जीवनों में पूरी होती रहे परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ अनुपम अंकल और शबनम आंटी के लिए परमेश्वर, उन्होंने जो पेज क्रिएट किया परमेश्वर, इस पर अपना ब्लेसिंग्स का हाथ रखिए परमेश्वर। इस पेज से जितने भी लोग जुड़े हैं परमेश्वर, उनको सबको बहुत आयत से आशीषित करिए परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ अनुपम अंकल और शबनम आंटी के लिए परमेश्वर, उन्हें परमेश्वर आप इस्तेमाल करिए और इस्तेमाल करिए परमेश्वर, ताकि उन्हें देखकर बहुत सारे लोग अपने जीवन को बदलने वाले हो पाए परमेश्वर। इस छोटी सी प्रार्थना को आपके प्यारे बेटे यीशु नासरी के नाम से मांगते हैं, सुनिए और ग्रहण कीजिए, आमीन। तो आइए हम एक गीत के माध्यम से उस परमपिता परमेश्वर की स्तुति और आराधना करेंगे। और जो गीत है वो गीत है तेरा लहू तेरा लहू देता है हमको शिफा। तेरा लहू तेरा लहू देता है हमको शिफा, तेरा लहू तेरा लहू करता है पाप क्षमा। तेरा लहू देता ये गवाही, मुझमें ही तो है मिलती रिहाई। तेरा लहू देता ये गवाही, मुझमें ही तो है मिलती रिहाई। तेरा लहू तेरा लहू, सूखे हुए तन में फूके ये जान। तेरा लहू है सबसे महान। सूखे हुए तन में फूके ये जान। तेरा लहू है सबसे महान। तेरा लहू है सबसे महान। जिंदा लहू जिंदा लहू, मुर्दों में फूके है जान। तेरा लहू तेरा लहू, मुर्दों में फूके है जान। तेरा लहू देता ये गवाही, मुझमें ही तो है मिलती रिहाई। तेरा लहू देता ये गवाही, मुझमें ही तो है मिलती रिहाई। तेरा लहू तेरा लहू। सच में उसका लहू जो है वो हमारे सारे पापों से, हमारी सारी प्रॉब्लम से हमें क्या देता है? रिहाई देता है। तो आइए हम वचन के लिए प्रार्थना करते हैं और उसके बाद हम आज के आत्मिक मन्ना को मिल बांट करके खाएंगे। धन्यवाद धन्यवाद परमेश्वर पिता, आज के समय के लिए, वचन के लिए प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर, ये वचन हर एक की जिंदगी में काम आने वाला हो पाए परमेश्वर। छोटी सी प्रार्थना को आपके प्यारे बेटे यीशु नासरी के नाम से मांगते हैं, सुनिए और ग्रहण कीजिए, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो हमें मिलता है मत्ती रचित सुसमाचार उसके सेवेंथ अध्याय और 24 से 27 आयत पर। मत्ती रचित सुसमाचार उसका सेवेंथ बाब और उसकी 24 से लेके 27 आयत तक हम पढ़ेंगे और इसी में ही हम लूका रचित सुसमाचार उसकी छः बाब और उसकी 47 टू 49 वर्स भी हम साथ में ही देखेंगे।
तो अभी मैं जो रीड कर रही हूँ वो है मती सात। इसलिए जो कोई मेरी ये बातें सुनकर उन्हें मानता है, वह उस बुद्धिमान मनुष्य के समान ठहरेगा जिसने अपना घर चट्टान पर बनाया और मेह बरसा और बाढ़ें आई और आंधियाँ चली और उस घर से टकराई, फिर भी वह नहीं गिरा, क्योंकि उसकी नींव चट्टान पर डाली गई थी। परंतु जो कोई मेरी बात, मेरी बातें सुनता है और उन पर नहीं चलता, वह उस निर्बुद्धि मनुष्य के समान ठहरेगा जिसने अपना घर बालू पर बनाया और मेह बरसा और बाढ़ें आई और आंधियाँ चली और उसकी घर से टकराई और वह गिर कर सत्यानाश हो गया। यहाँ पर जब हम देखते हैं तो वचन हमें बताता है और हमारा ध्यान केंद्रित होता है तीन बातों पर। सबसे पहली जो चीज है वो है बुद्धिमान और निर्बुद्धि पुरुष के बारे में। दूसरी बात जो हम देखते हैं वो है घर के बारे में। और तीसरी बात जो हम देखते हैं वो है बाढ़, आंधी और तूफान के बारे में। तो वचन हमसे कहता है कि जो कोई मेरी बातें सुनकर उन्हें मानता है वो क्या है? बुद्धिमान व्यक्ति है। यानी हम जो वचन सुनते हैं और अगर हम उसे फॉलो अप करते हैं अपने जीवन में, जरूरी है कि हम हर एक वचन को सुनने नहीं बल्कि उस पर चलने वाले बने। और जब हम चलते हैं तब हम उस व्यक्ति के समान होते हैं जिसने अपना घर किस पर बनाया? चट्टान पर बनाया। आपने घर बनते हुए देखा होगा, बहुत सारे लोगों ने अपना घर बनाया होगा, तो उन्होंने क्या किया होगा? उन्होंने क्या ऐसे ही रेत या बालू पर घर बनाना स्टार्ट कर दिया या उन्होंने नींव डाली होगी? जब हम अपना घर बनाते हैं तब हम चाहते हैं कि उस घर पे अगर हम रह रहे हैं तो वो सुरक्षित हो, सुंदर भी बने और सुरक्षित भी बने, मजबूत भी बने। उस मजबूती को, घर की मजबूती कौन देता है? नींव देती है। ये नींव जिस पर हम अपना घर बनाते हैं वो बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए। लोग लाखों रुपए खर्च कर देते हैं नींव स्ट्रांग करने के लिए। क्या हमारा और आपका जीवन ऐसा है कि हम, हम हमारा जो परमेश्वर पिता है, क्या हमने उसको अपने जीवन में कभी नींव की तरह यूज किया है कि हम ने भी अपना घर किस पर बनाया? बालू पर बनाया। यहाँ पर हम देखते हैं तो हमारा जीवन जो है उसकी तुलना परमेश्वर ने घर से करी है। क्या हमारा जीवन का आधार यीशु मसीह है, परमेश्वर है? यीशु मसीह हर एक के जीवन की चट्टान होनी चाहिए। क्या हमारा जीवन ऐसा है? इसके बाद हम जब देखते हैं लूका रचित सुसमाचार उसकी सिक्स्थ में बाप में और फोर्टी सेवन से लेके फोर्टी नाइन वर्स तक यहाँ पर लिखा है, जो कोई मेरे पास आता है और मेरी बातें सुनकर उन्हें मानता है, मैं तुम्हें बताता हूँ कि वह किसके समान है। वह उस मनुष्य के समान है जिसने घर बनाते समय भूमि गहरी खोदकर चट्टान पर नींव डाली और बाढ़ आई तो धारा उस घर पर लगी, परंतु उसे हिला न सकी क्योंकि वह पक्का था। परंतु जो सुनकर नहीं मानता वह उस मनुष्य के समान है जिसने मिट्टी पर बिना नींव का घर बनाया और उस पर धारा लगी तो वह तुरंत गिर पड़ा और गिरकर उसका सत्यानाश हो गया। यहाँ पर लूका रचित सुसमाचार में हमें पता चलता है कि हमें क्या करना है। अगर हम अपना घर बना रहे हैं, अगर हम अपने जीवन को चला रहे हैं, तो हमारी नींव बहुत गहरी होनी चाहिए और हमारे जीवन का आधार क्या होना चाहिए? चट्टान, जो कि यीशु मसीह है। गहराई किस चीज में गहराई होनी चाहिए? वचन में गहराई होनी चाहिए। क्या हम और आप केवल इस वचन को सुनते हैं और एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देते हैं, तो हम उस निर्बुद्धि के समान है जो अपने जीवन को किस पर बना रहा है? एक बालू पर बना रहा है, और वो घर क्या होगा? ढह जाएगा। सब चीजें, परेशानियां, दिक्कतें सबकी लाइफ में आती हैं, एक धर्मी व्यक्ति की भी और एक निर्बुद्धि व्यक्ति की भी, एक आ, उस व्यक्ति की भी जो विश्वासी नहीं होता है। लेकिन जो विश्वासी होता है वो अपनी प्रॉब्लम्स के ऊपर होता है और उसकी प्रॉब्लम उसके पैरों के नीचे होती है, क्योंकि उसकी, उसके घर की चट्टान कौन होता है? यीशु मसीह होता है। और जो अविश्वासी व्यक्ति होता है, जो निर्बुद्धि व्यक्ति होता है, उसकी लाइफ में जब प्रॉब्लम्स आती हैं, परेशानियां आती हैं, तो वो क्या होता है? वो डर जाता है और उसका जीवन तहस नहस हो जाता है, उसका जीवन अव्यवस्थित हो जाता है। हमारा और आपका जीवन कैसा है ये हमें जानने की जरूरत है। इसके बाद हम देखते हैं कि क्या लिखा है, और मेह बरसा, बाढ़ें आई और आंधियां चली और उस घर से टकराई। किसके घर से टकराई? बुद्धिमान व्यक्ति के घर से टकराई। फिर भी वह नहीं गिरा क्योंकि उसकी नींव चट्टान पर डाली गई थी। बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकता है आप लोगों ने बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करी हो, कर रहे होंगे, उससे जूझ रहे होंगे, और तब भी आप अपने जीवन में स्थिर हैं, अपने जीवन में खुशहाल हैं। इसका मतलब आपका घर किस पर बना हुआ है? आपका घर यीशु मसीह पर बना हुआ है, उसकी चट्टान पर बना हुआ है। और अगर प्रॉब्लम्स आते ही साथ आपका जीवन तहस नहस हो जाता है, आपका जीवन अव्यवस्थित हो जाता है, तो आपका घर किस पर बना है? आपका घर बालू पर बना है। प्रॉब्लम्स, जैसे मैं हर बार बताती हूँ कि प्रॉब्लम्स की एंडिंग डिफाइन करती है कि वो प्रॉब्लम्स में आपने क्या-क्या किया है। अगर आपका विश्वास अपने परमेश्वर पर है, आपका विश्वास यीशु मसीह पर है, आपका विश्वास परमेश्वर पर है, तो प्रॉब्लम्स का अंत जो होगा एज अ टेस्टिमनी आपके लिए होगा। लेकिन अगर आपका विश्वास और आपका भरोसा, आप सिर्फ प्रॉब्लम्स को देख रहे हैं कि आपके जीवन में कितनी प्रॉब्लम्स हैं, तो वो प्रॉब्लम्स कभी भी ख़त्म नहीं होंगी, बल्कि आप उनमें क्या होंगे, घुसते चले जाएंगे। तो हमारा जीवन कैसा होना चाहिए? हमारे जीवन का बेस होना चाहिए यीशु मसीह। और यीशु मसीह क्या है? जैसा कि हम वचन में लिखते हैं, पढ़ते हैं कि मैं क्या हूँ, आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था। तो यीशु मसीह क्या है? वचन है। अगर हमारे जीवन में वचन गहराई से है तो हमारा घर किस में बना हुआ है? हमारा जो शरीर रूपी घर है वो हमारा किस पर बना है? चट्टान पर बना हुआ है। क्या हर समय हम वचन में रहते हैं? जैसे वचन में लिखा है निरंतर प्रार्थना करते रहो। क्या आपका जीवन ऐसा है, प्रार्थना में जीवन है? अगर है तो आप वचन में बने हुए हैं। जैसे वचन में लिखा हुआ है कि मांगो तो तुम्हें मिलेगा, क्या हम मांगते हैं? जैसे वचन में लिखा है मेरे धर्म और राज्य की खोज करो तो सारी वस्तुएं तुम्हें यूं ही मिल जाएंगी। क्या हम करते हैं? वचन में लिखा हुआ है कि मैंने जगत के अंत तक मैं सदा तुम्हारे संग हूँ। क्या हम ये चीज़ मानते हैं? अगर मानते हैं तो हमारा जीवन किस पर बना हुआ है? हमारा जीवन उस दृढ़ चट्टान पर बना हुआ है। और वचन क्या है? वचन ही वो चट्टान है। और हमें इसमें क्या करना है? गहराई से अपने नींव को डालना है, क्योंकि जब हम वचन में होंगे तब शैतान हमारे साथ कुछ भी नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि हम शैतान को सिर्फ वचन के माध्यम से ही हरा सकते हैं। और इसके बाद हम देखते हैं ट्वेंटी सिक्स्थ वर्स में लिखा है, परंतु जो कोई मेरी ये बातें सुनता है और उस पर नहीं चलता वह उस निर्बुद्धि मनुष्य के समान ठहरेगा जिसने अपना घर बालू पर बनाया और मेह बरसा, बाढ़ें आई और आंधियां चली और उस घर से टकराई और वह गिर कर सत्यानाश हो गया। और वो व्यक्ति जो कि वचन में नहीं बना हुआ है, सिर्फ एक कान से सुनता है दूसरे कान से निकाल देता है, तो उसका जीवन क्या हो जाता है? ऐसे ही हो जाता है कि उसका घर जो शरीर रूपी घर है, अगर प्रॉब्लम्स या परेशानी आती है तो वो बिखर जाता है, वो टूट जाता है, वो प्रॉब्लम्स में ही पड़ा रहता है। बहुत सारी प्रॉब्लम्स में आपको ऐसा लगा होगा कि शायद अब मैं इस प्रॉब्लम से कोप अप नहीं कर पाऊंगा, अब मैं इस प्रॉब्लम से उबर नहीं पाऊंगा, लेकिन यीशु मसीह ने आपके दाहिने हाथ को पकड़ा हुआ है। उसने कहा है कि क्या कहा है उसने? मैं तेरे दाहिने हाथ को पकड़ता हूँ। और वो दाहिना हाथ परमेश्वर कभी नहीं छोड़ता, क्योंकि परमेश्वर का प्रॉमिस है, अगर उसने कुछ कहा है तो वो पूरा होगा। ऐसे इज़राइलियों को परमेश्वर ने प्रॉमिस करा था कि वो उन्हें कादेश देंगे जहां पर मधु और दूध की नदियां बहती हैं। और कितना वो बुड़बुड़ाए, कितना कुड़कुड़ाए, लेकिन तब भी परमेश्वर ने क्या किया? उस प्रॉमिस को पूरा करा। वैसे ही परमेश्वर का प्रॉमिस है, जगत के अंत तक मैं सदा तुम्हारे संग हूँ। तो हमें परेशान होने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि जो परमेश्वर अब्राहम का था, जो परमेश्वर याकूब का था, जो परमेश्वर दाऊद का था, उतना ही शक्तिशाली परमेश्वर हमारा भी है। कोई उसकी सामर्थ्य को नहीं माप सकता, जिसने समुद्र की की गहराई बनाई, जिसने आकाश की ऊंचाई बनाई, जब हम उससे माप नहीं सकते तो क्या हम अपने परमेश्वर की सामर्थ्य को मेजर कर सकते हैं? नहीं कर सकते। ये दुनिया कैसे टिकी हुई है, क्या कोई समझ पाया है? नहीं समझ पाया। जब उसके किए हुए कामों को हम नहीं समझ पा रहे हैं तो हम उसकी सामर्थ्य को समझ सकते हैं? नहीं समझ सकते। हम सिर्फ उस पर विश्वास कर सकते हैं। तो आज से, अभी से आपको अपने जीवन को किस पर बनाना है? वचन की गहराई में बनाना है। जैसा कि आज हमने पढ़ा है, हमें बुद्धिमान व्यक्ति बनाए, हम, हमें निर्बुद्धि नहीं बनना है, क्योंकि हमें किस पर अपने जीवन को अटल रखना है? हमें यीशु रूपी चट्टान पर अटल रखना है। और यीशु क्या है? यीशु वचन है। और वचन भी हमें कैसा जानना है? गहराई से जानना है। केवल सुन करके, एक कान से सुन करके दूसरे कान से नहीं निकालना है, बल्कि उसको, उस पर चलना है और दूसरों को भी सुनाना है, क्योंकि इस दुनिया में हम भेजे गए हैं सुसमाचार का प्रचार करने के लिए। उस कार्य को हमें करना है ताकि बहुत सारी आत्माएं हमारे द्वारा बचाई जाने वाली हो पाएं। इसी इंकरेजिंग वर्ड्स के साथ मैं आज का सेशन यहीं पर एंड करूंगी। आशा करती हूँ कि आज का जो भी वचन था वो आपके जीवन में ज़रूर काम करेगा। तो आइए हम अंतिम प्रार्थना करते हैं और उसके बाद फिर हम आज के सेशन को यहीं पर एंड करेंगे। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद परमेश्वर पिता, आज के समय के लिए आपको धन्यवाद देते हैं परमेश्वर। प्रार्थना विनती करती हूँ परमेश्वर, आज का जो भी वचन है परमेश्वर, वो हर एक की ज़िंदगी से बात करे परमेश्वर। आप हर एक के दिलों से परमेश्वर आप बात करने वाले हो पाए परमेश्वर। जो भी प्रार्थनाएं विनती सब अपने दिलों में करते हैं परमेश्वर, आप उन्हें हाँ और आमीन में आंसर दीजिए परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ अनुपम अंकल और शबनम आंटी के लिए परमेश्वर, उनके घर को परमेश्वर आप ब्लेसिंग से भरिए परमेश्वर। हर एक व्यक्ति के दिल को आप छूइए परमेश्वर। जो भी व्यक्ति परमेश्वर इस लाइव सेशन को देखते हैं, रिकॉर्डेड सेशंस को देखते हैं परमेश्वर, उन सभी को आप ब्लेसिंग्स दीजिए परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ जो भी व्यक्ति इस पेज से जुड़े हैं, जो वचन देते हैं, जो वचनों को सुनते हैं परमेश्वर, दोनों को आप आशीषित करिए परमेश्वर। मैं प्रार्थना करती हूँ परमेश्वर, हर एक व्यक्ति के साथ होइए परमेश्वर। जो भी ज़रूरत है, जो भी परेशानी, आप हमसे बेहतर जानते हैं परमेश्वर। जैसे वचन में लिखा है कि तू ही है तू जो मनों को जानता है परमेश्वर, और हम जानते हैं कि हमारे मांगने से पहले परमेश्वर <clears throat> आप हर चीज़ हमें मुहैया कराते हैं। हर एक बात के लिए आपका धन्यवाद देते हैं। आगे आने वाले समय को आपके हाथों में सौंपते हैं परमेश्वर। इस छोटी सी प्रार्थना को आपके प्यारे बेटे यीशु नासरी के नाम से मांगते हैं, सुनिए और ग्रहण कीजिए, आमीन। आइए हम आज के इस सेशन को यहीं पर एंड करते हैं और आशा करती हूँ जो भी आज का वचन था वो आपकी ज़िंदगी में ज़रूर काम करेगा। प्रेज लॉर्ड, जय मसीह की।